दोस्तों, क्या आप भी किसी भी बोतल की मदद से कुछ इस तरह का पॉट तैयार करना चाहते हैं, सुंदर और डेकोरेटिव सा, वो भी बिना पेंट किए? तो देखिए पूरा वीडियो और जानिए किस तरह से इसे बनाया जाता है।
जय श्री राधे दोस्तों। दोस्तों, मात्र दो दिन पहले मैंने बिना पेंट किए बोतल से कुछ इस प्रकार के पॉट्स बनाए थे, जो कि आप सबको काफ़ी ज़्यादा अच्छे लगे और आप सबने अपना सपोर्ट भी काफ़ी अच्छा दर्शाया। तो आज मैंने सोचा क्यों ना फिर से कुछ इसी तरह की अनोखी क्रिएटिविटी की जाए और बोतल से फिर से पॉट बनाया जाए, वो भी बिना पेंट किए। उसे डेकोरेट भी करेंगे, सुंदर बनाएंगे और उस पर प्लांट लगाएंगे। बट ये वाला तरीका नहीं अपनाऊंगी इस बार, इससे बिल्कुल हटके और डिफरेंट स्टाइल में इसे मैं डिज़ाइन करूंगी। तो ज़्यादा बातें ना करते हुए फटाफट से वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं वह आसान सा तरीका।
दोस्तों, जैसे कि मैंने आप सबको कहा कि इस वाले पोट की डिज़ाइनिंग बिल्कुल अलग होगी बाकी अदर पोट से। तो सबसे पहले हमने इसे बीच में से कुछ इस तरह से कट कर लेंगे। देखिए, ज़्यादा नीचे से नहीं कट करना है और ना ही ज़्यादा ऊपर से कट करना है, सीधा आपने बीच में से कट कर लेना है कटर की मदद से। कट करने के बाद पोर्शन थोड़ा ऊपर नीचे हो जाता है, इसीलिए कैंची की मदद से इसे पूरा बैलेंस बना ले ताकि हमारे पोट की सुंदरता बरकरार रहे। उसके बाद हमने जो नीचे वाला पोर्शन है उसे फेंकना नहीं है, इसे भी हम कुछ इस तरह से कट कर लेंगे। इसके मतलब नीचे वाले पोर्शन को ना हम अलग कर लेंगे कुछ इस तरह से। देखिए, कटर की मदद से या फिर कैंची की मदद से आपके पास जो भी चीज़ अवेलेबल है ना उसके साथ आप कर सकते हैं। ये देखिए, मैंने कुछ इस तरह से इसे कट कर लिया है। बिल्कुल भी ज़्यादा कट नहीं कर देना है, बस थोड़ा सा हमने इसे कट करना है। कट करने के बाद आप इसके पोर्शन को भी बैलेंस बना लें। अब देखिए हमने एक्चुअल में करना क्या है, ढक्कन खोल ले कुछ इस तरह से और इस तरह से इसे मतलब हमने इस पे मार्क लगाना है कि यहाँ यहाँ तक हमने कट करना है। जो नीचे वाला पोर्शन है ना, इसमें हम होल निकालेंगे। देखिए, मैंने इस पे मार्क लगा लिया है कि मैंने इतना पोर्शन कट करना है। फिर मैं कटर की मदद से इसे कट कर रही थी, बट ये हुआ नहीं,
इसीलिए मैंने आग पे चाकू को गर्म किया और कुछ इस तरह से होल निकाल लिया। होल निकालने के बाद फिर से आपने मेजरमेंट करनी है और इस जो अपर पोर्शन है इसे कुछ इस तरह से इसके बीच में डालना है। फाइनली ये काम हो चुका है और होने के बाद हमारा पोट कुछ इस तरह से लग रहा है। देखिए, ढक्कन को हमने अंदर से बंद कर देना है, तभी आपका पोट मजबूत भी बन जाएगा और सुंदर भी काफ़ी लगेगा। तो तो बिल्कुल आसान तरीके से मैंने ये सुंदर सा पॉट यहाँ पे तैयार कर लिया, बट अभी मुझे इसमें थोड़ी सी कमी लग रही है।
तो
वो कमी है कलर्स की। देखिए, ऐसे ये ट्रांसपेरेंट सा अच्छा नहीं लग रहा है। सोच रही हूँ इसमें थोड़े कलर्स होने चाहिए, तब ये और भी ज्यादा सुंदर लगेगा। बट मैंने तो स्टार्टिंग में कहा था कि हम इसे बिना पेंट किए तैयार करेंगे, तो इसीलिए मैं इसे डेकोरेट करने के लिए, इसे सजाने के लिए यूज करूंगी वूल का।
मेरे पास पिंक और ब्लैक वूल है तो इन्हीं दोनों का यूज़ करके मैं इसे और भी सुंदर और अट्रैक्टिव बनाऊंगी। तो चलिए फटाफट से देखते हैं किस तरह से इसमें वूल का प्रयोग करना है और वूल से इसे किस तरह से हमने डेकोरेट करना है।
तो दोस्तों वैसे तो ये वाला स्टेप ऑप्शनल है आपके लिए, बट मेरा दिल कर रहा था कि मैं इस काम को करूँ, तो मैंने सोचा कर ही लेती हूँ फिर। और मेरे पास वूल भी पड़ी हुई थी, तो फटाफट से मैंने वूल को, पिंक वाली वूल को कुछ इस तरह से फोल्ड किया। फोल्ड करने के बाद छोटे-छोटे पीसीस में उसे कट करना शुरू कर दिया। आपने ध्यान रखना है पीसीस आपके बिल्कुल बारीक से होने चाहिए, छोटे-छोटे से होने चाहिए, ऐसे धागे धागे से नहीं निकलने चाहिए, नहीं तो पॉट आपका सुंदर नहीं लगेगा। फिर से मैं यहाँ पे मैरीन फेविकॉल का प्रयोग कर रही हूँ। ये वाटरप्रूफ फेविकॉल एकदम बेस्ट है, सब कुछ बहुत ही आसान तरीके से जोड़ देता है और एक बार अगर ये चीज़ जुड़ गई तो फिर निकलती नहीं है। और इसमें ना डिब्बे में मेरा हाथ फंस गया था, इसीलिए मैंने इतने अटपटे से मुंह बनाए। फिर मैंने ये छोटे वाले डिब्बे का प्रयोग किया, इसमें से आसानी से निकल आ रहा था फेविकॉल। और देखिए फेविकॉल अच्छे से लगाने के बाद आपने कुछ इस तरह से जो बनाया है ना, मतलब जो आपने पीसीस कट किए थे ना वूल को, वूल के, उसे कुछ इस तरह से बिखेर देना है अच्छे से। फिर से फेविकॉल लगाना है और फिर से इन्हीं स्टेप्स को फॉलो करते जाना है। देखो कितना इजी काम है और कितने आसान तरीके से ये हो रहा है। बहुत मज़ा आ रहा था मुझे ये करने में, इसीलिए मैंने सोचा कि आज तो मैं इसे पूरा कर लूँगी और फिर दिखाऊंगी आपको फाइनल लुक।
देखिए दोस्तों, हमारा सुंदर सा पॉट बनकर तैयार हो चुका है। मैंने कुछ इस तरह से वूल को कट किया बारीक बारीक टुकड़ों में और फेविकोल की मदद से उसे कुछ इस तरह से मैंने सेट कर दिया है पूरे ही पॉट पे। तो देखिए दोस्तों, बिना पेंट किए भी हमारे पॉट काफी सुंदर से लग रहे हैं। पहले वाले पॉट मैंने कुछ इस तरह से तैयार किए थे और अब ये उससे भी ज्यादा सुंदर तरीके से मैंने एक और बना दिया है। तो जल्दी से बताइए आपको ये तरीका, आइडिया कैसा लगा। तो चलिए अब फटाफट से इसमें प्लांट लगाते हैं और इसकी बची खुची कमी को पूरा करते हैं।
मेरी आवाज़ सुन के आप सब पहचान तो गए होंगे कि मैं काफ़ी ज़्यादा कंफ्यूज हूँ कि इस वाले पॉट में मैं प्लांट कौन सा लगाऊँ। तो सबसे पहले मैंने ना वहाँ से रियो प्लांट निकाला, उसे लगाया और कुछ इस तरह से मैं इसे घूर घूर के देख रही हूँ, बट मुझे ये कुछ ना खास नहीं लगा, इसीलिए मैंने इसे निकाल दिया। फिर मैंने काफ़ी ज़्यादा ढूंढा अपने गार्डन में प्लांट, तो मुझे मिला ये प्लांट। तो ये प्लांट कौन सा है? पर्पल हार्ट प्लांट है। तो मैंने इसे लगा दिया। अब इसे लगाने के बाद मैंने ऑब्ज़र्व किया तो मुझे अच्छा लगा। अब आप बताना कि आपको कौन सा प्लांट अच्छा लग रहा है, ये वाला या फिर उससे पहले वाला। और फिर मैंने लिक्विड फर्टिलाइज़र दे दिया गोबर का और फाइनली हमारा पॉट बनके तैयार है और ड्रेनेज होल भी अच्छे से काम कर रहे हैं। तो देखिए फाइनल लुक।
तो फाइनली दोस्तों प्लांट लगाने के बाद हमारा पॉट कुछ इस तरह से लग रहा है। देखिए मैंने इसमें ना पर्पल हार्ट प्लांट लगाया है और इसे लगाने के बाद सच में पॉट काफी ज्यादा सुंदर और शानदार सा लग रहा है। अब आप सभी बता दीजिए कि आपको ये पॉट कैसा लगा और ये प्लांट इसमें जो मैंने लगाया वो ठीक है या फिर डायंथस प्लांट लगाओ या फिर, या फिर पर्सलिन या फिर कोई और, कमेंट जरूर कर दें। तो आज बिना कमेंट किए कोई भी नहीं जाएगा क्योंकि मैंने ये शाम से पॉट बनाना शुरू किया था, फिर टाइम हो चुका था ज्यादा, तो अभी मैंने मॉर्निंग टाइम में इसे कंप्लीट कर लिया है। तो जल्दी से बता देना कि आपको ये पॉट कैसा लगा। और बिल्कुल आसान है इसे बनाना, डिफिकल्ट काम नहीं है। और ये बिल्कुल सुंदर सा और डेकोरेटिव सा पॉट लग रहा है। और मेरी माता श्री तो ये कह रहे थे ये गिलास लग रहा है, इसमें कोल्ड ड्रिंक वगैरह आसानी से पी सकते हैं, बट उनको क्या पता नीचे ड्रेनेज होल भी है, इसकी वजह से उनकी कोल्ड ड्रिंक सारी निकल जाएगी। बाय द वे आपको ये कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताएं। चलिए अब इसे रख देते हैं इसकी जगह पे। तो मैं सोच रही हूँ इस प्लांट को यहाँ पे रख देती हूँ क्योंकि अभी इसने अच्छे से फेविकॉल ने सेट होना है, तो बारिश वगैरह हो रही है इसलिए इसे यहीं पे रख देती हूँ। जब धूप वगैरह निकलेगी तब बाहर रख दूंगी। ओके, तो आज का वीडियो जरा सा भी इंफॉर्मेटिव लगा हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कर दें। तो चलिए फिर मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक जय श्री राधे।